है रहा दोस्तों आज की स्ट्रीव आपको बताने बाला हूं आप टेलीग्राम एप किस तरीके तरी यूज कर सकते हैं क्योंकि दोस्तों जो लोग वाट्सप यूज कर रहे हैं अब जो वाट्सप की नहीं पॉलिसी आई हैं उसको आपको एग्री होना ही होगा अगर आप सारे फीचर के बारे में यहां पर आपको बताने वाला हूं एक एक फीचर के बारे में आपको इस वीडियो में बताऊंगा अगर आप जानना चाहते तो वीडियो को लाच तक देख लें और इसके बाद भी अगर कोई क्वेरी रहे जाती है आप कमेंट बोक्स में कमेंट क करके जरू बताएं और वीडियो चे लगए तो लाइक और शेर जरू कर दें और चैनल को पहली बार आए तो चैनल कर ले सब्सक्राइब और वैल आइकन के बाहर पर क्लिक करना ना भूर है क्योंकि ऐसी वीडियो में आपके लाता रहता रहती है तो चले दोस्तों चलते हैं म गूगल प्रेंच पे जाना है प्लेंच पर इपर आपको सर्च कर ना है तो यहां पर आपको इसुर कर लेता हूं तो दोस्तों आपको जब यह एप इंस्टॉल हो जाएगा तो यहाँ पर आपको option दिखाई देरा open इस पर click करके आपको इसको open कर लेना है तो यहाँ पर हमने telegram open कर लिया है लेकिन आप अगर first बार use कर रहे हैं तो आपको क्या करना है यहाँ पर नीचे option दिखाई देरा आपको start messaging इसके उपर click कर देना है जैसे आप यहाँ click करेंगे तो यह यहाँ पर आपको mobile number मौगा है यहाँ देख सकते लिखाओ please allow telegram to receive calls so that we can automatically confirm your phone number इसके बाद आपको यहाँ पर okay पर click कर देना है और यहाँ पर जो भी allow मांग रहा है इसके उपर आपको click कर देना है यहाँ दोस्तो आपको अपना mobile number डाल देना है जिससे भी आपने अपने टेलिग्राम यूज करना चाहते है तो यहाँ पर मैं अपना मुवाईल नंबर डाल देता हूँ दोस्तों मुवाईल नंबर डालने के बाद यहाँ पर आपको ये लिषान दे रहा है ये वाला इसके उपर आपको क्लिक कर देना है जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ please allow telegram to read the call log so that we automatically enter your code for you तो इसके उपर आपको OK कर देना है और इसके बाद यहाँ पर आपको allow कर देना है इसके बाद आपके mobile पर एक OTP आएगा और यह जो OTP है यह खुद ही ले लेगा देखिए अभी थोड़ा सा वेट करते हैं अभी OTP आने वाला आपको mail नमर पर यह देखिए यहाँ पर OTP आ चुका है और यह OTP आपको यहाँ पर खुद डालना है तो मैं यहाँ पर OTP डाल देता हूं OTP डालने के बाद यह देखिए यहाँ पर आपको इसके interface दिखाई देगा तो आपको किस तरीके से यूज़ करना अगर फर्स्ट बार यूज़ करें वह मैं आपको बथा देता हूं तो दोस्तों इसके लिए आपको यहाँ पर अत्ती लाइन दिखाई देना है यहां पर आप क्लिक करेंगे और इसके बाद अपना कोई भी यह अलाओ के लिए बोला है पिक्चर और रिकॉर्ड वीडियो यहां से लगा सकते तो मैं यह देखें यहां पर आपको यह इमेज में चेंज भी कर देता हूं यह देखें तो इसके साथ आप इस तरीके से इसको स option मिलते हैं आप यह देखें यहां पर आपको option दिखाए देरा है add account यानि कि आप इसके उपर क्लिक करके आप एक साथ अपना जो टेलिगराम की जो account है आप दो नंबर दूसरा भी नंबर अगर आप यूज करना चाहते हैं तो वह यहां पर डाल कर आप एक साथ यूज कर सक आते हैं कोई family group हो या कोई भी गूरूप अगर बनाना चाहते तो आपको इसके उपर क्लिक करना है तो यहां पर क्लिक करने के बाद जो भी आप गुरूप में जिसने भी लोगों को add करना चाहते हैं आपको यहां पर उनके उपर click कर देना है तो अगर आप इसमें आपको आप जादू यहां पर आप minimum 2,0,00,00 लोगों को एक group में add कर सकते हैं जो की काफी अच्हा इसका feature है दो लाग लोक बहुत होते हैं आप आप 2,00,00 लोगों को गुरुप में Aड कर सकते हैं तो यहाँ पर आप जिसको भी एड करना चाहते उसको उपर कलिक कर देना आपको तो मैं यहाँ पर देखेंगे यहाँ से आड कर देता हूं कुछ लोगों को तो मैं सिर्फ अभी यहां पर एक ही person को add करके आपको दिखाने बालों आप किस तरीके से गुरूप बना सकते हैं तो इसको पर आपको क्लिक करने के बाद यहां पर आपको यह सायन दिखाई देरा इसके उपर क्लिक कर देना है और जैसे ही आप यहां क्लिक करेंगे यहां पर आप अपने गुरू अगर्वा इसके यहां पर आपको ईमिज लगाने के बाद यहां पर आपको option दिख Bailey राइट इसको पर क्लिक कर देना है जैसे आप यहां किने करेंगे तो यहां देखिए हैं आपका यहां पर बन चुका है। और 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 Пот करना चाहते हैं तो यहाँ पर add member के उपर क्लिक करके और भी member कर सकते हैं यहां से आप यह जो आपकी link है इस group की उसको आप यहाँ से copy करके किसी को भीज कर भी आप invite कर सकते हैं इसके अलावा दूस्तों देखते हैं और क्या feature यहाँ पर सब्सक्राइब करेंगे इसके बाद देखिए न्यू ग्रूप होगे हमारा यहां पर आपके देखों कॉंटेक्ट को उप्शन दिखाई दे रहा है जैसे आप कॉंटेक्ट को पर क्लिक करेंगे जितने भी लोग आपके मुवायल में एड है कॉंटेक्ट जो भी टेलिग्राम यूज कर रहा है वो सारे यहां पर आपको शो हो जाएंगे यह देखिए काफी जा रही है सारे बंदे यहां पर टेलिग्राम यूज कर रहे है काफी लोग यूज करने लगे टेलिग्राम तो यहां से उनके उपर आप क्लिक करके इनको मैसेज बगारा भी यही से फीचर मिलता है आपको यहां पर यह देखिए इसके नीचे आपको मिलता है प्यूपिल नियरवाई की उपर गर आप क्लिक करते हैं और यहां जाने के बाद आपको अलाव एक्सिस पर पहले क्लिक कर देना है जिससे आपका जो टेलीग्राम का एक्सिस एडिवाइस लोकेशन वो अन हो जाए तो allow only while using एक पर क्लिक कर दिया मैंने इसके बाद आपके nearby जो भी टेलीग्राम यूज कर रहे है वो यहां पर आपको शो होने लग जाएंगे और उसके बाद आप उनके उपर क्लिक करके उनको contact कर सकते हैं आपके आसपास जो भी यूज कर रहे हैं वो यहां पर सभी दिखाई दे जाएंगे आपके location के according यहां पर आपको नीचे group भी दिखाई दे जाएंगे जितने भी आसपास किसी ने group बना रखेंगे वो सारे group भी आपको यहां पर मिल जाएंगे तो इस तरीके से आप अपने आसपास के लोगों साथ भी connect हो सकते हैं यहां पर इसके अलाबा देखिए दोस्तों यहां पर आपको एक option और मिल रहा है नीचे की और आप यह देखिए saved message इसके उपर आपको click कर देना है जैसी आप saved message के उपर click करेंगे तो दोस्तों आप इसे as a cloud storage use कर सकते हैं यानि कि आप कोई भी अपनी personal image है या कोई भी documents है कुछ भी अब यहां पर save करके सकते हैं तो यहां पर आप देखी यहां से कोई भी image Adventures बगरा मैं यहां पर यहां पर आपको सेब करके दिखा देता हूं यह Princeम करदेना है यहां किलिक करने पांद के बाद आपहँ विंदेश यहां पर आप यहां पर है ह HEY सेब करके रख सकते तो मैं यह देख इस इमेज को ही आपर सेफ करके रखने वाला webinar कुछ भी लग सकते हैं यह आपकी मर्जिव यह लिखो या मत लिखो इसके पार आपको यहांपर क्लिक कर देना है तो यह image आपके पास हमेशा के लिए save करके रखी रहीगी, आप कभी इसको देख सकते हैं, इस तरीके से आप अपना इसे cloud fair के तरह यूज़ कर सकते हैं, इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको एक और option देखिए, nearby profile nearby हो गया, आपका save message हो चुके हैं, इसकी बाद option आपको यूजर नेम बना सकते हैं, जिससे के लोग आपको आपकी यूजर नेम से भी सर्च कर सकते हैं, तो यूजर नेम बनाने के लिए आपको क्या करना है, यहाँ आपको option देखायर है, you can use a to z 0 to 9, and under discord minimum 5 character का आपका यूजर नेम हो सकता है, तो यहाँ पर आप जो यूज बनान से, हो चुका है, तो अगर कोई मेरो को सर्च करेगा, तो मैं आसानी से मिल जाओगा पो टेलिग्राम पर, इसके बाद आपको देखिए, notification and sounds का option मिल ला है, अगर आप इसके उपर क्लिक करेंगे, तो आपका जो private chat है, यहाँ पर यहाँ आउन कर रखा है, ग्रूप सापके, इसमें जो notification है, आपका, यहाँ से आप उसका notification को off कर सकते हैं, जैसे private chat है, यहाँ पर यहाँ पर आप इसे off कर रखी थी, यह on कर दिये, फिर से हमने, चैनल है, तो यहाँ पर जितने भी notification वगरा है, sound मैंने सभी on कर रखे हैं, आप जो भी करना चाहें, आपर कर सकते हैं, इ notification sounds को बाद यहाँ पर आपको मिलना है privacy and security, यहाँ देखें दोस्तों, यहाँ पर भी काफी सारे feature आपको मिलना है, आप किसी यूजर को ब्लॉग कर सकते हैं, तो यहाँ पर देखें, अभी तक मैंने किसी यूजर को ब्लॉग नहीं किया है, और इसके अलाबा, my contact यहाँ पर भी किसी देख स्कते हैं, अपर, everybody पर आप कर देके कर दें गोगेगे, सभी आपको मुआल नबर देख़ेंगे,aka माई परक्ते हों, तो दोस्तों, इसके बाद हम चलते हैं, यहाँ पर देखिए, आपको option बना है last scene और online, तो आपने last scene कब किया था, online कब थे, तो यहाँ पर अफ्लाइन था और नोबड़ी पर क्लिक कर दो तो कोई भी नहीं देख पाएगा यानि कि आप लाज दीन और ओनलाइन हेड़न कर सकते हैं यहां से इसके अलाबर दूस्तु यहां पर आपको परोफाल फोटो वगयरा है आपकी पर पर जो फोटो है किसको देखाना चाहते है इबरीवरीडि यहां पर क्लिक कर रखा कर में यहाँ ऑपर माई huis कॉण्टेक्ट पर क्लिक कर दिता हूं तो किबल जो मैरे कॉंटेक्ट वाले बंदे हैं मुआ नंबर वाले वही देख पाएंगा कोई नहीं कर पाएगा मैं लेकिन यहाँ पर everybody पर क्लिक करके छोड़ दे रहा हूं यहाँ पर इसके अलबर दोस्तों यहाँ पर आपको option मिला है forward messages तो जो message है आपका यहाँ पर क्लिक कर रखा है तो यहाँ देखें who can add a link to my account when forwarding my message अगर आपका जो message यहाँ किसी other person को forward करना चाता है तो अगर आपने everybody पर क्लिक कर रखा है तो वो कर सकेगा अगर my contact पर करेंगे तो आपको contact वो कर सकते है और nobody पर कर देंगे तो आपके message को कोई forward यहाँ पर नही security का इसके अलावा calls है group है तो यहाँ पर यह सारी कौन call कर सकता है आपको everybody my contact nobody तो मैंने यहाँ पर भी everybody को call क्लिक कर रखा है तो हर कोई मेरे को call कर सकता है अगर आप चाते कि वहला आपके contact वाले call करें तो यहाँ पर click कर सकते है nobody यानि कि आपको कोई भी call नहीं कर सकेगा इ देंगे तो इस सेम यह process यहाँ पर groups का है group chat अगर आप सभी कर सकते हैं मेरे पास my contact पर कर दूँगा तो केबल जो contact वाले वही कर पाएंगे तो यहाँ देखिए आपको यहाँ मिल लिए security के बारे में अगर आप देखें यहाँ पर पास कोड लॉक है इसके उपर अगर आप एंटर पास कोड डाल देंगे इसके बाद ही आप अपनी ID को उपन कर पाएंगे कोई और आदर आपका मुवाइल मिल लेगा तो भी आप वह उपन नहीं कर पाएगा अच्छे feature यहाँ पर आपको दिये जा रहे हैं इसके अलावा दोस्तों settings में यह सारी चीज अपने देख लिए यहाँ देखे data and storage का option जो आपको दिखाई दे रहा है तो data and storage के उपर हम क्लिक करेंगे तो यहाँ पर mobile data अगर हम यूज कर रहे हैं तो जो media files बगेरा है यह फोटोज है अगर आप चाहते हैं मुवाइल आपका on data on है तो वह download हो जाए अपने आप तो यहाँ पर मैंने on कर रखा मैं इसको off कर देता हूं सब भी सारी चीज़े डाउनलोड होने लग जाते हैं when contact connected on Wi-Fi अगर हम Wi-Fi से connected है तब यह मेंज बगर डाउनलोड हो तो मैंने यह भी यहाँ पर off कर दिया है अवे लोमिंग में हो तब भी photo download तो मैंने यहाँ पर यह भी off कर दिया इसके ब language का इसको पर आपको कलिक करना है किस language में आप बात करना चाहते हैं तो यहाँ पर इंग्लिस दे रखा है देखते हैं यहां पर हिंदी अवेलबल नहीं है तो आप इंडिया में तो यहां से आप यह लेंग्वेज सेलेक्ट करने के बाद आसानी से इन सब के लाबा दोस्तो तो मैंने आपको बता दिया, वहां से भी एड़ कर सकते हों, यहां से भी आप गुरूप बना सकते हैं, इसके लाबा न्यूज सेक्रेट चैट का ओप्षन आपको दिखाए देरा, इसके उपर आप क्लिक करके किसी से भी अपना यहां से किसी भी फ्रेंड को सेलेक्ट कर सकते तो उससे सीक्रेट चैट कर सकते हैं, इस चैट को आपको कोई भी पढ़ नहीं पाएगा, कोई भी देख नहीं पाएगा, आप दोनों के अलाबा, इसके अलाबा दोस्तों यहां पर आप अपना चैनल भी बना सकते हैं, तो चैनल किस तरीके से बना सकते हैं, दोस्तों यहा से वह ही नाम देने वाला हूँ तैक वैसमना इसकी बाद एह बजमाल आप फिकर condition क्लिक करके फोटो भी लगा सकते हैं और यहां पर आप क्लिक करके को भी डिस्क्रिप्सिंगर दे सकте हैं और इ सब करने के बाद उस्टों आपको यहँ पर राइट क्लिक कर lock कोई को नहीं देख पाएगा तो इसके बाद यहां पर आप देखिएkonod मैं यहां पर बना लेता हूं कि कुई और यह देखिए ये अविलबल है इसके बाद यहाद आपको राइट क्लिक करदेना है इस तरिके से आप अमना चैनल बना सकते इसके अलावर आप यहाँ पर जो ओप्शन देख़ा जाने हैं सबक्ष्राइबर को एड कर सकते हैं जितने जाथ आपके इना सब्सक्राइब, और आप और आपर क्लिक कर दें, और वो सारे यहांपर चैनल भी बना सकते हैं दोस्तों यहां मैं जितनी फीचर थे सभी के बारे में और लेडी मैंने आपको बता दिया है इमीद करता हुगा आपको विजी पसंद आएगी